पाट का शीर्षक है पापा जब बच्चे थे पापा जब छोटे थे तो उनसे अक्सर पूछा जाता था बड़े होकर तुम क्या बनना चाहते हो? पापा के पास जवाब हमेशा तयार होता मगर उनका जवाब हर बार अलग-अलग होता था शुरू-शुरू में पापा चौकीदार बनना चाहते थे उन्हें ये सोचना बहुत अच्छा लगता था कि जब सारा शहर सोता है चौकीदार चापता है उन्हें ये सोचना भी अच्छा लगता था कि जब हर कोई सोया हुआ हो वो खूब शोर मचा सकते है उन्हें पक्का यकीन था कि बड़े होकर वो चौकीदार ही बनेंगे लेकिन एक दिन अपने चटकदार हरे ठेले को लिए आइसक्रीम वाला आ गया भई वाह पापा आइसक्रीम वाला बनेंगे वो ठेले को लेकर खूम भी सकते है और जितना मन चाहे उतनी आइसक्रीम भी खा सकते है पापा ने सोचा मैं एक आइसक्रीम बेचूंगा तो एक खुद खाऊंगा चोटे बच्चों को तो मैं मुफ्त में आईस्क्रीम दिया करूँगा जब पापा की माता पिता ने ये सुना कि वो आईस्क्रीम बेचने वाला बनना चाहते है तो उन्हें बहुत हैरानी हुई उन्हें ये बात बहुत मज़ेदार लगी और वे खूब हसे लेकिन पापा इसी बात पर अड़े रहे कि वो यही काम करेंगे फिर एक दिन रेलवे स्टेशन पर पापा ने एक अची बादनी को देखा ये आदमी इंजनों और डिब्बों से खेल रहा था लेकिन ये डिब्बे और इंजन खेलाने नहीं बलकि असली थे असली कभी वो प्लाटफॉर्म पर उचल कर आ जाता तो कभी डिब्बों के नीचे चला जाता वो कोई बहुत अजजीब और मज़ेदार खेल खेल रहा था पापा ने पूछा ये कौन है उन्हें बताया गया ये शंटिंग करने वाला है शंटिंग किसे कहते हैं? पापा ने पूछा जब रेल गाड़ी अपनी यात्रा पूरी कर लेती है तो उसे अगली यात्रा के लिए तयार करना होता है रेल गाड़ी की साफसफाई की जाती है इंजन को घुमा कर इंधन पानी भरा जाता है इसे शंटिंग कहते हैं पापा को बताया गया बस पापा को पता चल गया की वो क्या बनेंगे वो तो रेल गाड़ी के डिब्बो की शंटिंग करेंगे इससे भी ज्यादा मज़ेदार और क्या हो सकता है जाहिर है कि कुछ भी नहीं जब पापा ने कहा कि वो शंटिंग करने वाला बनेंगे तो किसी ने उनसे पूछा मगर तुम तो कहते थे कि तुम आइस्क्रीम बेचने का काम करोगे हाँ अब आइस्क्रीम बेचने के काम का क्या होगा ये सच मुझ समस्या थी पापा ने शंटेंग करने वाला बनने की सोच ली थी मगर आईस्क्रीम बेचने का चटकदार हरा ठेला भी वो नहीं गवाना चाते थे आखिर उन्होंने रास्ता निकाल लिया पापा ने जवाब दिया मैं शंटेंग करने वाला और आईस्क्रीम बेचने वाला दोनों बनूँगा सबको बहुत अचमभा हुआ उन्होंने पूछा तुम दोनों काम एक साथ कैसे करोगे पापा ने कहा इसमें क्या मुश्किल है आईस्क्रीम मैं सुबह बेचा करूँगा कुछ तेर आईस्क्रीम बेचने के बाद मैं स्टेशन चला जाया करूँगा वहां मैं कुछ दिब्बो की शंटिंग करूँगा और फिर जाकर कुछ आईस्क्रीम और बेचाऊँगा इसके बाद मैं फिर स्टेशन चला जाऊँगा कुछ दिब्बो की शंटिंग कर लूँगा इसके बाद जाकर फिर कुछ आईस्क्रीम और बेश लूँगा इसमें स्यादा मुश्किल नहीं होगी क्यूंकि अपना ठेला मैं स्टेशन के पास ही खड़ा करूँगा और इसलिए गाड़ियों के लिए मुझे ज्याद अदूर नहीं जाना पड़ेगा सब लोग फिर हस पड़े पापा हुस्से में आकर बोले अगर तुम मेरी हसी उड़ाओगे तो मैं साथ में चौकिदार भी बन जाऊंगा आखे रात में करने के लिए होता ही क्या है सभी कुछ तै हो गया लेकिन एक दिन पापा को वायो यान चालक बनने की सूची इसके बाद उन्होंने अभिनेता बनने की सूची इसके अलावा वो जहासी भी बनना चाते थे खम से कम वो चरवाहा बनकर लाठी हिलाते हुए गायों के पीछे घूमते हुए अपने दिन बिताना तो चाहते ही थे अंत में एक दिन उन्होंने तए किया कि वो असल में जो बनना चाते हैं वो है कुट्ता उस दिन वो दिन भर चारों हाथ पेरों पर इधर उधर भागते हुए अजनबियों पर भौकते रहे एक बूरी महिला ने उनकी सिर को सहलाना चाहा तो पापा ने उन्हें काटने की कोशिश तक की पापा ने भौकना तो बड़ी अच्छी तरह से सीख लिया लेकिन बहुत कोशिश करने पर भी वो अपने पैर से कान के पीछे खुजाना नहीं सीख पाए उन्होंने सोचा कि अगर वो बाहर जाकर अपने पालतो कुटे के साथ बैठ जाए तो शायद वो कान के पीछे खुजाना ज्यादा जल्दी सीख जाएंगे पापा कुटे के पास जाकर बैठ गए उसी वक्ते एक अचनबी फौजी अफसर उधर से निकला वो खड़ा होकर पापा को देखने लगा वो उन्हें कुछ तेर तक तो देखता रहा और फिर उसने पूछा ये तुम क्या कर रहे हो पापा ने जवाब दिया मैं कुटा बनना सिख रहा हूँ तब फौजी ने पूछा तुम कुटा क्यों बनना चाहते हो पापा ने कहा क्योंकि मैं काफी दिन तक इंसान बनका रह चुका हूँ अफसर ने कहा बात तो सही है पर क्या तुम जानते भी हो कि इंसान किसे कहते हैं पापा ने पूछा मुझे तो नहीं पता आप ही बता दिजे अफसर ने कहा इसके बारे में तुम अपने आप सोचो अफसर वहां से चला गया वो ना तो हसा और ना मुस्कुराया पापा सोचने लगे वो सोचते ही रहे अफसर ने उन्हें कोई बात भी नहीं समझाई थी पर अचानक ये बात पापा की समझ में आ गई कि वो रोज रोज अपना इरादा नहीं बदल सकते अगली बार जब उनसे यही सवाल पूछा गया तो उन्हें अफसर की याद आ गई और उन्होंने कहा मैं इंसान बढ़ना चाहता हूँ इस पार कोई भी नहीं हसा और पापा समझ के कि यही सबसे अच्छा जवाब है आज भी वो यही समझते हैं पहली बात तो यही है कि हमें अच्छा इंसान बनना चाहिए हैं अच्छा इंसान बनना चाहिए कि거든 झाल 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 झाल